नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि जो Nifty में हम टॉप trading स्टॉक बोलते हैं, ज़्यादातर हमने न्यूज़ में नाम सुना होगा या तो हाई वेटेज जो स्टॉक है उनकी स्थिति क्या है, क्योंकि हमने जो अभी हमारा फॉल आया हुआ है 26,000 से अभी हम जहाँ पे खड़े हैं 24,400 पे, तो उन स्टॉक्स में क्या है, कहाँ पे सपोर्ट है, हम यहाँ पे देखेंगे सपोर्ट तीन तरीके से। एक तो हॉरिजॉन्टल हो गया, दूसरा आएगा हमारा ए वी वेब से देखेंगे, और फिर यहाँ पे कोई अगर ट्रेंड लाइन मिलती है या तो फिर फिबोनाची, उस हिसाब से हम देखेंगे कि ये स्टॉक में यहाँ पे क्या फर्दर कितना नीचे जा सकता है, अगर आपको ट्रेड करना है तो कौन सा आइडियल लेवल रहेगा, वो हम इस वीडियो में समझेंगे। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर करना। तो पहला स्टॉक है यहाँ पे अदानी। अदानी में क्या था कि यहाँ पे ये जो कंसोलिडेशन हुआ था, थ्री टाइम अटेम्प्ट किया, फिर ब्रेकडाउन हुआ, यहाँ पे एम पैटर्न कंप्लीट हुआ है और फिर से इसने यहाँ पे ये ट्रेंड लाइन को भी ब्रेकडाउन दिया है। हमें यहाँ पे अगर ए वी वेब लगाना है तो सबसे बेस्ट क्या रहेगा कि ये रहेगा, ये जब लास्ट ईयर यहाँ पे ये फॉल आया था उस टाइम का रहेगा। तो अगर मैं यहाँ पे इससे कंटिन्यू करता हूँ ऐड, तो देखेंगे तो इसने ए वी वेब से तो काफ़ी ही दूर यानी क्लोजिंग किया हुआ है। तो उसके बाद में उसका और लोवेस्ट लेवल कौन सा आता है तो वो बनता है यहाँ पे लास्ट ईयर का जो बनता है, जो न्यूज़ आया था उसके बाद क्या, तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे उसको। अब देखते हैं ये लेवल भी कौन सा है, यहाँ पे वो आता है यहाँ पे करीबन 2300, यानी कि यहाँ से भी करीबन 500 पॉइंट दूर है। तो क्या हमें ये लेवल लेना चाहिए? नहीं, क्योंकि ये बहुत दूर है अभी के लिए। तो हमारे लिए क्या था वो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल, वो आपका बनता है 2760 के आसपास। अगर मैं यहाँ से इसको फिबोनाची लगाता हूँ, ये लेवल से अगर मैं इसको यहाँ से काउंट करूँ तो ये हमारा ऊपर का लेवल तो 50% यहाँ पे हो चुका है। अब इसका एक ऐड करेंगे हम 60%, तो यहाँ पे बनता है जो आप, आपका ये जो हॉरिजॉन्टल है वही हमारा क्या है 61%। तो अगर किसी को अदानी में आपके पास पोजीशन है तो ये लेवल आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाएगा। यहाँ पे इसके नीचे गया तो फिर आपका ये जो लंबे टाइम से जो ए वी वेब बना है वहां तक एक बार आ सकता है। तो पर मेरा यहाँ पे है कि एक बार यहाँ पे रुकना चाहिए, ये स्टॉक एक बाउंस आएगा फिर से रिजेक्ट करेगा। अब जब भी बाउंस आता है 2880 ब्रेक नहीं करता है तो फर्दर डाउन ये जा सकता है।
फिर हम आगे जाते हैं, देखते हैं, एक अशोक में भी एक काफ़ी अच्छा सा बाउंस आया था, पर फिर से यहाँ पे रिजेक्शन हुआ। अगर इस हिसाब से देखते हो तो पहला आपका व्यू क्या होना चाहिए, यहाँ पे हेड एंड शोल्डर बना है, एक ये पॉइंट से इसका रिजेक्शन आया हुआ है। अब नीचे यहाँ पे देखें तो हमारे लिए जो ए वीवेप का पॉइंट रहेगा कौन सा, ये वाला जहाँ से हमने बाउंस दिया था। अब उसी को हमने एग्जैक्टली ब्रेकडाउन दिया, आज हमने रिटेस्ट किया हुआ है। तो आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या हो गया, ये लेवल कि जब तक अब यहाँ पे 216 के ऊपर ये सस्टेन नहीं करता है, इसमें थोड़ा सेलिंग प्रेशर बना रहेगा। अब इसमें साथ में हम फिबोनाची भी लगा देते हैं, इस लेवल से हम काउंट करते हैं यहाँ पे। ओके, तो अभी कहाँ पे हम 50% पे है, तो ये 50% अगर ब्रेक दिया तो 200 जो राउंड फिगर हो जाता है, और साथ में आपका जो फिर यहाँ पे ये लास्ट टाइम कंसोलिडेशन था तो वो भी एक जोन यहाँ पे बन जाता है, पर अभी के लिए ये जोन आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाएगा। नेक्स्ट हम यहाँ पे आगे चलते हैं तो हमारा जो स्टॉक आता है axisbank. Axisbank में ट्रायंगल यहाँ पे पैटर्न बना हुआ है। एक बार ब्रेकडाउन हुआ था, रिजल्ट के टाइम इसने फिर गैप अप ओपन दिया, फिर से रिवर्सल आया और रिजेक्शन। ये रिवर्सल कितना था वो भी देख लेते हैं। 50% से इसने रिजेक्शन को फेल किया है, वापस नीचे आया हुआ है। अब यहाँ पे क्या होगा कि अगर ये वापस ये ट्रेंड लाइन के नीचे जाता है तो थोड़ा शार्प फॉल आ सकता है। तो क्या होगा, यहाँ पे ये जो आपका नीचे गैप छूटा हुआ है वहां तक एक बार जाने का ये पूरा कोशिश करेगा। इसमें अगर हम ए वी वेप लगाते हैं तो हमारे पास जो लोअर लेवल आता है वो काफ़ी दूर आता है, क्योंकि अगर यहाँ पे देखे मैं इसको ये लेवल लूंगा ना तो अभी जहाँ पे क्लोजिंग है उसके ऊपर ही हो जाएगा, तो उसके लिए मुझे यहाँ पे ये लेवल लेना पड़ेगा, ये वाला जहाँ से हमने बाउंस दिया था, उस हिसाब से हमारा बैठता है 1053, जो अभी हमने डिस्कस किया कि ये जो गैप छूटा हुआ है वही जोन के आसपास आके बैठता है। पहला आपका रह, रहना चाहिए ये टारगेट, क्योंकि ये क्या है आपका हॉरिजॉन्टल टारगेट है। नेक्स्ट हमारा है बजाज फाइनेंस। इसको मैं क्लियर, क्लियर कर देता हूँ पूरा। ओके, आज काफ़ी अच्छा सा बाउंस आया था, तो अभी यहाँ पे क्या बनेगा, आपका पहला ट्रेंड लाइन बनेगा। हम यहाँ पे इसको कनेक्ट करते हैं सेकंड लाइन से, अच्छा छोड़ो, ओके। फिर ऊपर की साइड तो अभी हमारे लिए क्या है काफ़ी दूर हो गया है, तो मेरे लिए इम्पोर्टेंट रहेगा ये जोन, यहाँ पे एक मार्क करके रखना, ये जोन जहां से हमने बार बार यहाँ पे रिजेक्शन लिया था 7190 के आसपास।
तो कल अगर यहाँ पे वापस एक छोटा सा कैंडल बनता है इनसाइड बार और फिर यहाँ पे ब्रेकआउट होगा तो एक हायर चांस रहेगा पहले 7190 एंड फिर आएगा 7450 के आसपास। नेगेटिव कब होगा कि अगर कोई रीजन से समझो कि कल एक कैंडल यहाँ पे बनता है, सेकंड कैंडल ये लेवल पे आता है तो नेगेटिव होगा, और अनलेस क्या होगा ये 50% इसके नीचे ओपन होता है, 50% नीचे ओपन होगा तो भी यहाँ पे थोड़ा एक प्रेशर बनेगा, उस टाइम फिर आपका 6200 के आसपास जा सकता है। बजाज फाइनेंस को अभी थोड़ा अवॉइड करो, वही बेटर है, क्योंकि रिजल्ट की वजह से ये काफ़ी वॉलेटाइल हो चुका है। नेक्स्ट हमारा देखते हैं आगे जो फेमस स्टॉक रहते हैं उसी को, यानी कि जो काफ़ी अच्छा सा वेटेज रखते हैं, एक डीएलएफ को ले लेते हैं क्योंकि इसका ब्रेकआउट फेलियर का चांस था। इसको हम यहाँ पे डिलीट करते हैं। इसको मैं लास्ट टाइम इसने क्या किया था, ये ब्रेकआउट दिया था, उसको दो बार फेल करके वापस आया हुआ है, तो इसको मैं यहाँ पे कर देता हूँ। और ये जोन रहेगा आपका एक हॉरिजॉन्टल रहेगा। यहाँ से अगर आप देखोगे तो अभी कहाँ है पे उसी जगह पे हम नीचे होल्ड कर रहे हैं। अगर ये लेवल ब्रेक दिया तो काफ़ी अच्छा सा नीचे जा सकता है। तो आपका यहाँ पे ये लेवल के आसपास आपको ए वी एफ लगा सकते हो। तो उस टाइम आपका जो सपोर्ट बनता है वो आएगा 765 का आपका सपोर्ट बन रहा है। और अगर इस लेवल को काउंट करते हो दो को तो ये 61% के आसपास आता है। तो अगर आपके पास है डीएलएफ तो आपको क्या करना चाहिए, ये कैंडल का जो लो है उसको आपको यहाँ पे आपका एसएल करके रख सकते हो। वापस कब एंटर कर सकते हो, जब ये कैंडल के ऊपर निकले, यानी कि 855 के ऊपर निकलता है तो फिर अगर आपको कुछ ऐड करना है तो कर सकते हो, क्योंकि हमने यहाँ पे दो तीन बार रिजेक्शन हुआ है। अब नेक्स्ट टाइम होगा तो ये डब्ल्यू पी पैटर्न यहाँ पे कंप्लीट कर सकता है। फिर नीचे देखते हैं डॉक्टर रेड्डी, काफ़ी टाइम से ये इग्नोर ही हुआ है, पर ये सपोर्ट के पास आएगा। इसका एम पैटर्न जो है 6500 के आसपास बनता है। अगर उसको ब्रेक डाउन दिया तो फिर ये थोड़ा लंबा जा सकता है, क्योंकि उसका फिर ये ट्रेंड लाइन आ, आ रहा है, वो एक सपोर्ट का काम करेगा। इसका ए वी वेब यहाँ से लगाओ आप, तो अभी सपोर्ट के पास ही है यहाँ पे, तो ये जोन आपका एक सपोर्ट का काम करेगा। नेक्स्ट है यहाँ पे, हाँ, काफ़ी सारे लोगों के पास ये है। आज भी मेरा इसमें शॉर्ट व्यू ही था और ये सपोर्ट का काम रहा है। नीचे मेरा फर्स्ट इसमें लेवल जो है 4177 है, वो ब्रेक किया तो फिर ये 3955 तक जा सकता है। और इसका अगर आप यानी ए वी वेब देखो तो पहले हम देखते हैं ये लेवल से, सॉरी ये आएगा क्योंकि ये यहाँ से बाउंस आया था, तो अभी हम उसके नीचे ट्रेड करें तो उसको मैं डिलीट करता हूँ और फिर देखते हैं ये लेवल जहाँ पे ये छोटे कैंडल से बाउंस आया था।
ओके, तो ये हमारा सपोर्ट जोन के आसपास बैठता है। तो यहाँ पे क्या होगा, 4050 से लेके 3955 ये 100 पॉइंट के बीच में एक सपोर्ट का काम करेगा, क्योंकि ये जो हमने ड्रॉ किया है वो टाइम फ्रेम अगर देखो आप तो अक्टूबर यानी एक साल के आसपास का ये हमारा एवरेज बाइंग पीरियड है। hdfcbank रिजल्ट के बाद काफ़ी यहाँ पे हलचल देखने को मिली हुई है। रिजल्ट में उतना खास खास था नहीं, पर इसने यहाँ पे बाउंस दिया हुआ है। नेगेटिव ये कब होगा, जब वापस 1700 के नीचे सस्टेन करेगा, तब तक यहाँ पे कोई ट्रेड में आपको नेगेटिव नहीं देखने को मिलेगा। अगर ये हाई निकल गया तो ये हायर चांस है कि यहाँ पे ये एक ट्रेंड लाइन ऊपर से बनेगा, वो यहाँ तक आने का पूरा कोशिश करेगा, जो यहाँ पे बनता है करीबन 1785 के आसपास। कल अगर फिर से इसने यहाँ पे गैप डाउन दे दिया और रेड कैंडल बना तो फिर 1692 तक आप इसको जाते हुए देख सकते हो। इसका एवरेज जो प्राइस बनता है इस लेवल से वह बनता है करीबन 1630 के आसपास, और फिबोनाची भी अगर करते हो तो ये आता है आपका 38 के आसपास आएगा। देख लेते हैं इसमें, हम्म, ये 38 के आसपास आता है आपका। ये 50% जो सपोर्ट है वो 1610 के आसपास आता है। वो क्या हो जाएगा फिर आपका, ये हॉरिजॉन्टल सपोर्ट हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे ये कैंडल जहाँ से हमने ओपन इक्वल टू हाई बनाया था उसी जगह को क्या कर रहा है अभी ये सपोर्ट का काम कर रहा है। तो ये दो लेवल आपके यहाँ पे बाइंग जोन बन सकता है। आईसीआई बैंक ट्रेंड लाइन के आसपास काफी टाइम से ये स्पेंड कर रहा है, तो अभी यहाँ पे आपको देखना वही है कि ये जो रिजेक्शन है उसके बाद में ये सेकंड रिजेक्शन है। यहाँ पे अगर इसने वापस 1236 को ब्रेक किया तो एक अच्छा सा कैंडल यहाँ तक लेके आ सकता है। इसका ए वी वेब यहाँ पे लगाते हैं हम, ये लो है इसका, तो वो बनता है यहाँ पे ट्वेल्व फोर्टीन के आसपास। तो 36 से 14 एक अच्छा सा आपको ये मिल सकता है। फिर कंसोलिडेशन हुआ तो यहाँ जा सकता है और इसका रिजल्ट है आने वाले वीकेंड में है, तो उसके बाद में आपको या तो यहाँ पे फर्दर ऊपर की साइड देखेगा या तो नीचे, बट जिस हिसाब से इसने ब्रेक किया हुआ है, अगर रिजल्ट के पहले ये क्लोजिंग इस लेवल के आसपास देता है तो चांस है कि ये नीचे की साइड भी स्लिप कर सकता है। infy पूरा कंसोलिडेशन जोन यही लेवल के आसपास चल रहा है। इसका एवरेज जो बनता है वो यहाँ से हम देखें तो ये आता है करीबन 1756, 1735 से लेके 56 के बीच में एक अच्छा सा सपोर्ट है। अब किसी को अगर इसको ट्रेड करना ही है तो वो क्या कर सकता है कि एक यहाँ पे रेक्टेंगल बना देगा, ये आपका बन गया यहाँ पे। तो अब यहाँ पे क्या होगा, जब तक इसके ऊपर जाके क्लोज नहीं करेगा ये क्या हायर चांस करेगा वापस ये लेवल तक रिविजिट करने के लिए। तो अभी भी यहाँ पे 100 पॉइंट का जगह है, वापस यहाँ पे ब्रेक करता है 50 के नीचे क्लोजिंग दे देता है, तो आप यहाँ पे सोच सकते हो कि अगर आपके रिस्क रिवर्ड से सही बैठता है तो आप इसमें शॉर्ट भी बना सकते हो।
itc इसमें एक एम पैटर्न था जो यहाँ से आप देखोगे तो यहाँ स्टार्ट किया, एम बनाया और फिर नीचे आया, तो उसी जगह पे आया। तो ये क्या है, आपका एक हॉरिजॉन्टल सपोर्ट है। यहाँ से काउंट करोगे और ये ये आपका हॉरिजॉन्टल यहाँ पे सपोर्ट बन चुका है। ये सपोर्ट में आपको ध्यान में क्या रखना है कि अगर यहाँ पे कोई बाउंस आता है, वापस 490 के ऊपर सस्टेन नहीं करता है, तो फिर ये क्या होगा, यहाँ से ब्रेकडाउन होगा उसका। यहाँ से जो बाउंस आया था उसका भी सपोर्ट यही लेवल पे बनता है। तो एक कंफर्मेशन है कि हाँ itc में ये सपोर्ट का काम करेगा। फिबोनाची के हिसाब से यहाँ पे देखते हो तो आपका ये जो है 38 पॉइंट के आसपास बैठता है, 30 पॉइंट आ रहा आएगा करीबन 485 के आसपास। तो नीचे में अगर ये ब्रेक करता है तो ये एक सपोर्ट करेगा, 50% है जो है 466 पर हाई चांस है कि यहाँ से एक बाउंस आना चाहिए ये लेवल के आसपास। कोटक बैंक एम पैटर्न अच्छी कुटाई हो चुकी है, रिजेक्शन भी वापस हो चुका है। इसका हॉरिजॉन्टल सपोर्ट बनता है 1710 से लेकर 1727 के बीच में। इसका बाइंग रेंज का एवरेज है जो है 1760। अगर ये लेवल के नीचे गया तो ये एवरेज के नीचे ट्रेड करेगा, तो यहाँ पे आपको फिर से सेलिंग देखने को मिल सकती है। नीचे में 1710 तक ये जाने का जगह यहाँ पे ओपन है। एलटी एलटी में ये एक अच्छा सा सपोर्ट था, पर यहाँ पे एक दो बार जो जिगजैग हुआ था उसमें एसएल भी गया था, नहीं तो यहाँ पे इस लेवल पे मेरा व्यू था कि हम इस लेवल तक आ सकते हैं, पर इसने यहाँ पे बाउंस दिया। अभी भी यहाँ पे ये गैप फिल आउट नहीं हुआ है, पर ये जो नेगेटिव कैंडल है उसके बाद में हमको देखने को मिला है। रिजल्ट भी उसका नेक्स्ट वीक आने वाला है। अगर फिर से ये लो आज के लो के नीचे जाता है तो ये धीरे धीरे करके यहाँ तक आने का कोशिश करेगा। ये एक अच्छा सा उसका बाइंग जोन है। नेक्स्ट मारुति। मारुति मैंने काफ़ी टाइम से ट्रेड भी नहीं किया है और ना तो उसको स्टडी किया है। ओके, तो इसका जो हॉरिजॉन्टल सपोर्ट बनता है वो बनता है करीबन ये लेवल से, ये आएगा आपका, और यहाँ पे ये लोअर एंड, तो ये आपका हॉरिजॉन्टल सपोर्ट है। उसके पहले जो बनता है जिसका हमने ब्रेकडाउन दिया तो उसको मैं काउंट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि उसके नीचे जाके हमने क्लोज दिया हुआ है। तो अभी दूसरी चीज़ हमें क्या नोटिस करनी है कि ये जो सपोर्ट है फिबोनाची से कितने परसेंट पे है। कि वो बन बैठता है करीबन 50 परसेंट के आसपास, तो सपोर्ट भी सही जगह पे बना हुआ है। अब उसका आप बाइंग एवरेज भी देख लेते हैं। लो ये है तो इसका बाइंग एवरेज के नीचे हम ट्रेड कर रहे हैं। बाइंग एवरेज है 1200 200 के आसपास। तो अगर ये यहाँ पे 1200 200 के ऊपर सस्टेन नहीं करता है तो फिर ये वापस 11000 के आसपास जाने का कोशिश करेगा।
नेक्स्ट बनता है हमारा परसिस्टेंस पीएफ, ओके पीएफसी और rec काफ़ी लोग के पास भी है। तो यहाँ पे ये रिजेक्शन पॉइंट है इसका। लास्ट टाइम भी हमने डिस्कस किया था कि जब तक ये फोर नाइन्टी, 490 के ऊपर नहीं जाता है, यहाँ पे हाई चांस है कि यहाँ तक आ सकता है। लास्ट कैंडल जो बना हुआ है एक नेगेटिव ही कह सकते हैं। अगर यहाँ पे हमने वापस 434 के नीचे सस्टेन किया तो ये यहाँ तक जा सकता है। इसको मैं कल के लिए रख देता हूँ। यहाँ पे कोई अच्छा अच्छा ट्रेड मिला तो आपके साथ भी शेयर कर दूंगा। फिर आता है नेक्स्ट आरबीएल बैंक नहीं देखना है, rec. ये लेवल से हमने यहाँ पे रिजेक्शन था कि अगर ये ब्रेक नहीं करता है तो पहला अटेम्प्ट 500 हमने देखा था, ट्वीजर बना, बाउंस आया, इंपॉर्टेंट लेवल था 555, दो बार अटेम्प्ट किया, फेल किया, फिर से वहीं पे दो जी किया है। फॉल के बाद दो जी में क्या होता है कि यह कंटिन्यूएशन हो सकता है। तो कल जैसे ही ये 500 के नीचे सस्टेन करेगा, हायर चांस है कि हम और यहाँ पे फॉल देख सकते हैं। इसका एवरेज जो प्राइस था ये कैंडल पे वो था 453। अब उसके भी आगे जाके देखते हैं कि फिर से यहाँ पे अगर हमें बाइंग देखनी है तो कौन सा लेवल हो सकता है। तो यहाँ से बाइंग आई थी, तो ये कैंडल देख लेते हैं जो अभी यहाँ पे बनता है 486 के आसपास। तो यहाँ तक एक बार जाएगा, होल्ड करेगा, फिर से ब्रेकडाउन देगा, तो फिर हमारे लिए एक अच्छा सा बड़ा सा टारगेट ओपन हो जाएगा। reliance, reliance इसका रिजल्ट के बाद काफ़ी अच्छा सा इसमें वीकनेस भी देखने को मिला है। बाउंस आता है पर सस्टेन नहीं करता। आज भी बाउंस आया था। तो मेरा एक्सपेक्टेशन है यहाँ पे, क्योंकि एक तो हॉरिजॉन्टल सपोर्ट है, दूसरा क्या है नीचे से ट्रेंड लाइन आ रही है, तो ये एक जोन है जहां तक जा सकता है। ये पहले यहाँ पे, अ, 2636 के आसपास और उसको ब्रेक किया तो ये 2600 के आसपास, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी टाइम हमने स्पेंड किया था। अभी इसका भी बाइंग एवरेज देख लेते हैं हम कि यहाँ पे कौन से प्राइस के आसपास है, तो उसके तो हम काफ़ी नीचे है, तो हम क्या करेंगे उसको फर्दर लोअर एंड पे लेके जाएंगे। ये जो बाइंग है यहाँ तक। अब देखते हैं इसका नया वाला। ओके, तो ये सिमिलर बैठता है, तो ये हो गया हायर चांस। हमारे पास तीन कंफर्मेशन है कि यहाँ तक ये जा सकता है, तो 2636 तक ये कल जा सक, कल या आने वाले दिन में जा सकता है। तो अगर किसी को ट्रेड करना है, अगर किसी के पास स्टॉक है, तो ये एक आपका स्टॉप लॉस पॉइंट रह सकता है। एसबीआई बार बार ऊपर जा रहा है पर ये लेवल को क्रॉस नहीं कर पा रहा है। यही चीज होती है जिसको हम बोलते हैं कि हॉरिजॉन्टल सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस। तो आपके पास ये है जोन, यहाँ पे जो ये गैप छूटा हुआ है उसके पहले का लो और ये कंफर्मेशन।
हमने यहाँ पे तीन चार बार रिजेक्शन किया हुआ है, वापस इसी लेवल के नीचे हम सस्टेन कर रहे हैं, पर जो एग्रेसिव शॉर्ट बनेगा वो बनेगा यहाँ पे 770 के नीचे और फिर लोअर एंड देख सकते हो। इसमें एवरेज आएगा, ये प्राइस प्राइस से काउंट करते हैं तो नीचे ऊपर ही होगा, हाँ बस उसी के आसपास ही है। तो इसके नीचे जितना ये सस्टेन करेगा और ये नीचे जा सकता है। अगर उसका मैं फर्दर नीचे लेवल देखूं तो ये बनेगा हमारा नेक्स्ट टारगेट 750 आएगा, जो आपका लास्ट टाइम का क्या था, कंसोलिडेशन पॉइंट। तो ये यहाँ तक कि ये एक बार जा सकता है। कल एसआरएफ में ध्यान में रखना, इसमें कुछ रिजल्ट का भी था, तो अगर ये वापस यहाँ पे 2200 के नीचे खुलता है तो ये हायर चांस है कि यहाँ पे और लोअर लेवल तक जा सकता है। फिर है सन फार्मा। सन फार्मा में अभी इतना वीकनेस नहीं देखने को मिल रहा है क्योंकि ये अभी भी हायर एंड पे ट्रेड कर रहा है। तो इसका आप होल्ड है आपके पास, तो आप क्या करना, वीकली जो कैंडल रहता है उसमें दो कैंडल के बाद में आप उसको आपका एसएल रख के जा सकते हो। अगर यहाँ से अगर फिबोनाची करें, क्योंकि ज़्यादातर क्या होता है कि 23% जो रहता है ना वो आपका फर्स्ट सपोर्ट होता है, तो वो सपोर्ट के ऊपर ही है अभी 1822, तो 1800 राउंड फिगर ध्यान में रखना। अगर उसके नीचे गया तो फिर ये थोड़ा वीकनेस दिखा सकता है। फिर आता है टाटा मोटर्स, 1000 से इसका काफ़ी अच्छा सा पिटाई हुआ था, अभी भी कंटिन्यूएशन चल रहा है और ये अभी हॉरिजॉन्टल सपोर्ट के पास में है। इसको यहाँ पे ब्रेक करता है तो फर्दर लोअर एंड देखने को मिल सकता है। इसका एवरेज प्राइस यहाँ से हम काउंट करेंगे और उसी के हम नीचे सस्टेन करते हैं तो हमें देखना पड़ेगा नेक्स्ट प्राइस। तो नेक्स्ट प्राइस के हिसाब से हमारा यहाँ पे बैठता है सपोर्ट, वो आएगा 800 के आसपास। पहला जो आपका सपोर्ट है वो है 865, जहाँ पे आज भी हमने सपोर्ट लिया था। तो अगर वहीं पे आ, फिर से ब्रेक करता है तो यहाँ पे हमको कंटिन्यूएशन देखने को मिल सकता है। पर ये जोन जो है ये आपका बनेगा वर्टिकल जोन, तो इसमें आपको दोनों चीज़ मिल जाएगी। ए वी वेब का भी सपोर्ट आ जाएगा, प्रीवियसली कंसोलिडेशन का भी सपोर्ट आएगा, 800 आपका टारगेट नीचे हो सकता है। tcs एम पैटर्न बनाने का पूरा कोशिश चल रहा है। यहाँ से अगर करते हो आप काउंट तो एम पैटर्न के लिए आपको यहाँ पे आएगा 3908, ये भी एक सपोर्ट मिल जाएगा यहाँ पे। तो उस हिसाब से आपको ये टारगेट यहाँ पे इजीली देखने को मिल सकता है, एम पैटर्न भी बन जाएगा।
टाइटन, टाइटन में कुछ है नहीं डिस्कस करने लायक। अगर किसी के पास है तो 3080 का ध्यान में रखना, क्योंकि उसके नीचे फिर और ये नीचे जा सकता है। अगर नियरेस्ट देखे तो 3228 के आसपास बैठता है ये लेवल, जहाँ पे आप देखोगे तो ये first time support, second, third, fourth time support लिया हुआ है। तो अगर ये लेवल ब्रेक किया तो फिर फर्दर नीचे जा सकता है। नेक्स्ट जो हमारा स्टॉक रहेगा वो ट्रेंड में मैं शॉर्ट का दिया था क्योंकि यहाँ पे नेगेटिव डाइवर्जन बन रहा था, तो अब फिर से नेगेटिव बनेगा seven three, seven two nine zero के बाद में। ओके, wipro देख लेते हैं। इसमें जब तक ये ट्रेंड लाइन के नीचे नहीं आता है आप शॉर्ट मत करना, और अगर कोई रीजन से एक कैंडल यहाँ पे ट्रेंड लाइन के नीचे बन जाता है तो उसके नेक्स्ट दिन देखना एक बड़ा कैंडल रेट बनेगा, 520 एंड 500 तक ये लेके जा सकता है। इसको भी मैं लिस्ट में रख देता हूँ। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आज का ये एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा और अच्छा लगा है तो दोस्तों लाइक एंड शेयर जरूर करना। थैंक यू, मिलते हैं नए वीडियो में। Take care, bye bye.